Hello students, welcome to my YouTube channel GS study point. चलिए हम जो छत्तीसगढ़ के पर्यटन स्थल को देख रहे थे उसी को कंटिन्यू करते हैं। तो हमने जो छत्तीसगढ़ के पर्यटन स्थल पे हमने जो पहले वीडियो में जो है आपके भोरमदेव को और मल्हार को देखा था। आज के वीडियो में हम जो है सिरपुर को डिस्कस करेंगे और राजिम को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर आपने इसके पहले के वीडियो को नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट पे जाइएगा और वहाँ पे जो है आपका छत्तीसगढ़ स्पेशल करके एक प्लेलिस्ट बना है, ठीक है, जहाँ से आप जो है इससे पहले के सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सिरपुर को, जहाँ से आपके बहुत ज़्यादा जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेनली जो है लक्ष्मण टेम्पल, जो आपका लक्ष्मण मंदिर है, वहाँ से जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। तो लक्ष्मण मंदिर आपका कहाँ स्थित है? सिरपुर में है, ठीक है, ये आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सिरपुर की क्या खास बात है और क्यों इसको जो है एक पर्यटन स्थल के रूप में जाना जाता है। तो देखिए, महासमुंद जिले के महानदी के पूर्वी तट पर जो है सिरपुर क्या है, बसा हुआ है। तो सिरपुर कहाँ है? तो महासमुंद जिले में जो महानदी है, तो महानदी का जो पूर्वी तट है वहां पे जो है सिरपुर है, ठीक है। तो किस किस तट पर बसा हुआ है अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो महानदी के तट पर जो है सिरपुर बसा हुआ है। और ये जो है छत्तीसगढ़ का सबसे प्राचीन नगर है, ठीक है, सबसे प्राचीन जो है छत्तीसगढ़ का सिरपुर है। सिरपुर का जो प्राचीन नाम क्या था? तो श्रीपुर था, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? समृद्धि की नगरी एवं आ, इसका जो है चित्रांगनपुर भी इसको कहा जाता था। तो सिरपुर का जो प्राचीन नाम, दो नाम इसके प्राचीन नाम थे, एक तो सिरपुर और इसको चित्रांगनपुर भी कहा जाता था। सिरपुर का मतलब होता है समृद्धि की नगरी। आगे देखते हैं, सिरपुर इतिहास प्रसिद्ध सरबपुरी, ठीक है, अब पढ़ा है हमने जो हिस्ट्री में हमने पढ़ा था इसको। तो सिरपुर जो है इतिहास प्रसिद्ध सरबपुरी एवं पांडुवंशी राजाओं की क्या थी, राजधानी थी, ठीक है। तो सरबपुरी राजा और पांडु राजाओं की जो है सिरपुर राजधानी रही है। और चीनी यात्री हेन सांग ने छह सौ उनतालीस ईस्वी में महाशिवगुप्त बाला अर्जुन के शासनकाल में सिरपुर की यात्रा की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हेन सॉन्ग जो है किसके शासनकाल में छत्तीसगढ़ आए थे? तो महाशिवगुप्त बाला अर्जुन के टाइम पे आए थे। और कहाँ आए थे? तो सिरपुर आए थे, ठीक है। सिरपुर महायान बौद्ध और जैन धर्म का भी क्या रहा है, बड़ा केंद्र रहा है। कई स्रोतों से ज्ञात होता है कि ईसा की पहली शताब्दी में दार्शनिक नागा अर्जुन यहाँ के विद्यालय के कुलपति थे, ठीक है। जो काल नागार्जुन थे वो यहाँ जो विद्यालय है, ठीक है, बौद्ध धर्म से संबंधित था, तो यहाँ पे जो है ये कुलपति रहे हैं। अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है लक्ष्मण मंदिर। लक्ष्मण मंदिर से काफी क्वेश्चन बहुत बार जो है आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, आगे भी पूछे जाएंगे। तो ये मंदिर जो है लाल ईंटों से निर्मित है। किससे बना हुआ है? तो लाल ईंटों से बना हुआ है और भारत के सर्वोत्तम मंदिरों में से एक है।
और इस मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो पांडुवंशी नरेश जो महाशिव गुप्त बाला अर्जुन की माता थी वाष्टा देवी, ठीक है। तो वाष्टा देवी ने जो है उनके पति जो थे हर्षगुप्त, उनकी याद में जो है इस मंदिर का निर्माण करवाया था। तो ध्यान रखिएगा, पांडुवंशी नरेश द्वारा ये मंदिर बनवाया गया है। किसने बनाया है? तो महाशिव गुप्त बालार्जुन की जो माता थी वाष्टा देवी, उनके द्वारा ये मंदिर निर्मित करवाया गया था। और किनके याद में? तो उनके जो पति थे हर्षगुप्त, उनकी याद में स्मृति में जो है लक्ष्मण मंदिर बनाया गया था। और लक्ष्मण मंदिर मेनली किसका मंदिर है? तो ये जो है विष्णु मंदिर है, ठीक है। नाम है लक्ष्मण मंदिर और मेनली जो है ये विष्णु मंदिर है। अभिलेख साक्ष्य के आधार पर इस मंदिर का निर्माण जो है 650 ईस्वी बताया जाता है, ठीक है। जो साक्ष्य प्राप्त हुए हैं उसमें ये पता चलता है कि 650 ईस्वी के टाइम पे जो है ये मंदिर निर्मित हुआ था, ठीक है। अब देखते हैं कि इस मंदिर का निर्माण कार्य पूरा महाशिवगुप्त बाला अर्जुन ने करवाया था, ठीक है। तो देखिए इसको स्टार्ट जो है बनवाया था, नींव जो रखी थी वाष्टा देवी ने रखी थी, लेकिन इसको जो है पूरा कराया था महाशिवगुप्त बाला अर्जुन ने। लक्ष्मण मंदिर के अलावा भी जो है सिरपुर में बहुत से मंदिर हैं जो काफी प्रचलित हैं, ठीक है। एक है गंधेश्वर महादेव मंदिर, ठीक है, आनंद प्रभु कुटीर विहार है, ठीक है, स्वास्तिक विहार है, राम मंदिर संग्रहालय है, ठीक है, आदि जो है दर्शनीय स्थलों में से एक है सिरपुर में। गंधेश्वर महादेव मंदिर के प्रांगण में जो है जैन, बौद्ध, शैव, वैष्णव और शाक्त धर्म के से संबंधित प्रतिमाएं क्या है, मिली हुई है, जो धर्म निरपेक्षता की प्राचीन काल का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण है, ठीक है। एक ही मंदिर में जो है इतने सारे धर्म जो है एक साथ इतने सारे धर्म की जो प्रतिमाएं हैं, ठीक है, तो इससे ये स्पष्ट है कि ये जो है मंदिर जो है धर्म निरपेक्षता पर आधारित है, ठीक है। तो धर्म निरपेक्षता का जो है ये एक उदाहरण रहा है। सिरपुर में जो है तारा देवी की अद्वितीय प्रतिमा भी मिली है, जो वर्तमान में कहाँ है, तो अमेरिका के लॉस एंजल संग्रहालय में रखा गया है। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। सिरपुर में तारा देवी की मंदिर जो प्राप्त हुआ, तारा देवी की जो मूर्ति प्राप्त हुई है वो अभी इस वक्त वर्तमान में कहाँ है, तो अमेरिका में जो लॉस एंजल संग्रहालय म्यूजियम है वहां पे जो है ये स्थित है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। प्रतिवर्ष जो है बुद्ध प्रतिमा पूर्णिमा के अवसर पर सिरपुर में आयोजन, मेले का आयोजन लगता है और महाशिवरात्रि में यहाँ पे मेला लगता है, ठीक है। मेले का आयोजन होता है और महाशिवरात्रि के टाइम पे जो है यहाँ पे मेला लगता है। यहाँ पुरातात्विक विभाग का भी संग्रहालय है, याद रखिएगा। पुरातात्विक विभाग का म्यूजियम कहाँ है, तो सिरपुर में है। आगे देखते हैं राजिम को देख लेते हैं। राजिम जो है कहाँ है, तो राजिम है आपके गरियाबंद जिले के महानदी, पैरी और सोंडूर नदी के संगम पर बसा है। ठीक, क्वेश्चन पूछा जाता है कि महानदी जो है, राजिम जो है किन नदियों के संगम पर है, तो महानदी, पैरी और सोंडूर। राजिम का एक प्रमुख बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्थान है राजीव लोचन टेम्पल, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि राजीव लोचन टेम्पल जो है मंदिर कहाँ स्थित है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। नगर जो है, ये नगर जो है छत्तीसगढ़ का एक प्रमुख सांस्कृतिक केंद्र रहा है। राजिम को छत्तीसगढ़ का प्रयाग भी कहा जाता है। ठीक है, छत्तीसगढ़ का प्रयाग कहा जाता है। और प्राचीन काल में पद्मधाम पद्मपुरी नाम से विख्यात था। ठीक है, ये जो है इसको क्या कहा जाता था, पद्मधाम पद्मपुरी राजिम को कहा जाता था प्राचीन में। वैदिक ग्रंथों में इसे कमल क्षेत्र और पंचकोशी के नाम से संबोधित किया गया है। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा इसे पांचवा तीर्थ माना जाता है। याद रखिएगा, पांचवा तीर्थ किसे माना गया है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट द्वारा, तो राजिम को। आगे देखते हैं तो यहाँ के मंदिरों में राजीव लोचन जो मंदिर है वो प्रसिद्ध है, काफी प्रसिद्ध है राजीव लोचन मंदिर। राजीव लोचन मंदिर का निर्माण करवाया किसने था, तो नल वंश के एक शासक थे विलास तुंग। ठीक है, उनके द्वारा जो है ये राजीव लोचन मंदिर का निर्माण करवाया गया था। बाद में जो है रतनपुर राज्य के पृथ्वीदेव द्वितीय के सामंत थे जो जगतपाल थे। ठीक है, उन्होंने जो है इस मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था। क्वेश्चन पूछा गया था और पूछा जा सकता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नागर शैली में जो है ये मंदिर निर्मित है। ठीक है, तो नागर शैली में निर्मित राजीव लोचन मंदिर सातवीं सदी के मध्य ईंटों से निर्मित है, जिसके गर्भगृह में काला पत्थर से निर्मित भगवान विष्णु की मूर्ति है। ठीक है, तो इसके अंदर कौन सी किनकी मूर्ति रखी गई है, तो विष्णु की। मान्यता है कि जगन्नाथपुरी की यात्रा उस समय तक पूरी नहीं होती जब तक राजिम की यात्रा नहीं कर ली जाती, ऐसा जो है माना जाता है। आगे देखते हैं कुलेश्वर महादेव मंदिर जो राजिम में है, काफी प्रचलित है। तो महानद महानदी पैरी और सोंडूर नदी के संगम पर जो है ये नदी, ये मंदिर जो है बना हुआ है। इसके अतिरिक्त राजिम में जो है राजेश्वर मंदिर है, घुतेश्वर मंदिर भी है, महादेव मंदिर है, तेलिन मंदिर है, सोमेश्वर महादेव मंदिर उल्लेखनीय है। इसके अतिरिक्त यहाँ लोमस ऋषि इंपॉर्टेंट है, लोमस ऋषि, धौम्य ऋषि और ब्रह्मचर्य का आश्रम स्थित है। काफी बार लोमस ऋषि का पूछा जाता है, तो लोमस ऋषि का आश्रम कहाँ है, तो राजिम के कुलेश्वर महादेव मंदिर पे स्थित है। राजिम में माघ पूर्णिमा में जो है यहाँ पे क्या लगता है, शिवरात्रि का मेला लगता है। ठीक है, तो ये रहा आज का वीडियो, और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। ठीक है, और नेक्स्ट वीडियो में हम जो है आगे के पर्यटन स्थल को डिस्कस करेंगे। तो thank you, thank you for watching.